नमस्कार बच्चों, मैं डिम्पल सैनी फिर से हाजिर हूं आपके सामने हिंदी के ऑनलाइन क्लास लेकर। आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है, बहुत बहुत स्वागत है आपकी इस कक्षा में। तो देखिए बच्चों, NCERT Boards राजस्थान की aaroh भाग दो का अभी तक हमने बहुत कुछ पढ़ लिया है, यानी कि हमने पद्य भाग को तो पूरा कंप्लीट कर ही लिया है और गद्य भाग में भी हमने धर्मवीर भारती जी की रचना काले मेघा पानी दे यहाँ तक हमने सब कुछ कंप्लीट कर लिया है। आज जो हम पढ़ने वाले हैं NCERT Boards राजस्थान aaroh भाग दो का अगला चैप्टर, जिसका नाम है फणीश्वर नाथ रेणु जी की रचना पहलवान की ढोलक। यानी कि पहलवान की ढोलक के माध्यम से हम बताएंगे कि एक ग्रामीण समुदाय के अंतर्गत किस प्रकार की दिनचर्या होती है, किस प्रकार के लोग होते हैं, संस्कृति किस प्रकार होती है वहाँ पर, और कैसे असुविधाओं में जीवन यापन किया जाता है, और कैसे जो सामाजिक, जो कह सकते हैं कि ग्रामीण समुदाय में होने वाली बीमारियों से मनुष्य किस प्रकार लड़ा करता था उस समय। गरीबी और अत्याचार कहे या गरीबी और अशिक्षा की जो बीमारी है वो किस प्रकार ग्रामीण समुदाय को एक तरह से जकड़े हुए है और उसको समाप्त करने की तरफ अग्रसर हो रही है। तो ऐसे ही आज हम उन्हीं फणीश्वर नाथ रेणु जी का जीवन परिचय पढ़ेंगे, उनका लेखक परिचय पढ़ेंगे, उसके बाद हम उनका जो उनकी जो रचना है पहलवान की ढोलक उसका वाचन करेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम उनका जीवन परिचय। तो जीवन परिचय के रूप में सबसे पहले हम उनके जन्म और मृत्यु कहे, उनकी रचनाएं, उनका लेखक साहित्य जो भी है वो सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। पुरस्कार क्या उन्हें प्राप्त हुआ है, कहाँ जन्म हुआ था, माता पिता कौन है, निधन कब हुआ था, वगैरह वगैरह, जो भी जितनी भी चीज़ें होती है वो एक लेखक परिचय के रूप में, उनके जीवन परिचय के रूप में जितनी चीज़ें होती है वो सारी चीज़ें इसके अंतर्गत पढ़ेंगे। और जो हमारी रचना है पहलवान की ढोलक, उसका पाठ परिचय भी हम इसी में पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखते हैं हम सबसे पहले जन्म की बात करते हैं। तो चार मार्च सन उन्नीस सौ इक्कीस, कहाँ पर, कब, चार मार्च उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी, औराही हिंगना, जिला पूर्णिया, अब अररिया है, बिहार में हुआ था। देखिए बिहार में एक जिला है पूर्णिया, अब उसका नाम अररिया हो गया है, और जो स्थान है वो औराही हिंगना नाम है, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। किनका, फणीश्वर नाथ रेणु जी का। और वे आंचलिक कहानियाँ लिखते थे। आंचलिक का मतलब होता है वे जिस समुदाय से बिलोंग करते हैं उस समुदाय की वास्तविकता को वे बताते हैं। आंचलिक कहानियों के माध्यम से सामाजिक यथार्थ को प्रस्तुत करते हैं कि सामाजिक सत्यता उस समय कैसी थी, धार्मिक जीवन कैसा था, सामाजिक जीवन कैसा था, आपस में जो मेल मिलाप था वो किस तरह था। तो आंचलिक समुदाय यानी कि आंचलिक स्तर की जो कहानियां हैं, फणीश्वर नाथ रेणु जी उनके पक्षधर सर्वश्रेष्ठ लेखक में से आते हैं। ठीक है, तो जन्म कब हुआ था इनका, चार मार्च सन उन्नीस सौ इक्कीस में, औराही हिंगना, जिला पूर्णिया, अब अररिया है, बिहार राज्य में उनका जन्म हुआ था। यानी कि फणीश्वर नाथ रेणु बिहार अंचल अंचल से समुदाय यानी कि बिहार से बिलोंग करते थे।
प्रमुख रचनाओं की बात करें तो मैला आंचल, परती परिकथा, दीर्घ तपा, जुलूस, कितने चौराहे, ये सब उनके उपन्यास है। यानी कि मैला आंचल, परती परिकथा, दीर्घ तपा, जुलूस, कितने चौराहे, ये सब उपन्यास के अंतर्गत आएगा। ठुमरी अग्निखोर, आदिम रात्रि की महक, एक श्रावणी दोपहरी की धूप, ये इनके कहानी संग्रह है। ये इतने। रणजल, धन जल, वन तुलसी की गंध, श्रुत अश्रुत पूर्व, ये संस्मरण है। नेपाली क्रांति कथा, ये रिपोर्ताज है तथा रेणु रचनावली पांच खंडों में इनका समग्र और जितनी भी ये रचना है, जितनी भी ये हम कहेंगे कि जितने भी संग्रह है, चाहे वे उपन्यास हो, चाहे कहानी संग्रह हो, चाहे संस्मरण हो, चाहे रिपोर्ताज हो, यानी कि वे गद्य के ज़्यादा लेखक थे। देखा जाए तो यहाँ पे हमें गद्य की विधाएं दिखाई दे रही है। क्या क्या विधा है भाई, देखिए उपन्यास विधा आ गई यहाँ पर, कहानी विधा आ गई, संस्मरण विधा आ गई और रिपोर्ताज विधा आ गई। तो ये सारी जो गद्य की विधाएं हैं उनकी पांच खंडों में संकलित है और वो भी किस नाम से, रेणु रचनावली। हम कहेंगे कि उनकी रचनाएं किस संग्रह में संकलित की गई है, तो हमें कहना होगा रेणु रचनावली के पांच खंडों में इनकी सारी रचनाएं संकलित है, जिसमें उपन्यास, कहानी, संस्मरण और रिपोर्ताज सारी चीजें आती है। अब चलते हैं उनके निधन की तरफ। भाई जन्म हुआ है तो निधन भी होगा। तो 11 अप्रैल सन 1977 में पटना में हुआ था और पटना भी क्या है, बिहार, और बिहार की राजधानी है पटना, तो पटना में उनका निधन हो गया था। ठीक है, आगे चलते हैं हम उनके अब जीवन के बारे में कि उनका जीवन किस प्रकार से बीता था, वो सारी चीजें देखते हैं। कुछ ऐसे चरित्र होते हैं जो प्राण प्रतिष्ठा पाते ही अपने सिरजनहार के बंधे बंधाए नियम कानून, नीति अथवा फॉर्मूले को तोड़कर बाहर निकल आते हैं और अपने जीवन को अपने मन के मुताबिक करने लगते हैं। अब यहाँ ये बात क्यों कही है कि ऐसे चरित्र होते हैं, भाई कैसे चरित्र होते हैं, कुछ ऐसे प्रतिभाशाली व्यक्ति होते हैं, महानुभाव होते हैं, विलक्षण व्यक्ति होते हैं, जो जो परिपाटी चल रही होती है, जीवन जीने की जो एक लीक चल रही होती है, उस लीक से हटके कार्य करते हैं, उनके लिए बात कही गई है। तो उनमें से ही एक कौन थे, फणीश्वर नाथ रेणु, जिनको हम पढ़ रहे हैं, उनके बारे में बताने के लिए कुछ पंक्तियां लिखी गई है कि क्या कहा है कि प्राण प्रतिष्ठा पाते ही, यानी कि जन्म लेते ही, जन्म लेते ही सृजनहार की बंदे, यानी कि अभी तो कुछ किया नहीं है लेकिन उससे पहले ही कहते पूत के पांव पालने में नजर आ जाते हैं। वैसे ही प्रतिभाशाली व्यक्ति के जो चरित्र वाले व्यक्ति होते हैं, उनके उनकी जो क्वालिटी होती है, उनके जो गुण होते हैं, वो हमें बचपन में ही दिखाई दे जाते हैं। जो नियम कानून और नीति या फार्मूले को तोड़कर सब बाहर निकल जाते हैं कि जो सब कर रहे हैं वो हम नहीं करेंगे, हम तो कुछ अलग ही करेंगे, ऐसा उनका विचार होता है। आगे देखिए, हिंदी साहित्य में आंचलिक उपन्यासकार, आंचलिक उपन्यासकार क्यों कहेंगे, क्योंकि वे अपने अंचल, अपने समुदाय की बातों को, यथार्थता को प्रकट करने के लिए माहिर थे। कौन? फणीश्वर नाथ रेणु।
आंचलिक उपन्यासकार के रूप में प्रतिष्ठित है। आंचलिक उपन्यासकार की बात आती है तो वहां पर आपको किसी और के बारे में नहीं सोचना है, सिर्फ और सिर्फ फणीश्वर नाथ रेणु जी के बारे में सोचना है, वही आंचलिक उपन्यासकार थे। के रूप में प्रतिष्ठित कथाकार फणीश्वर नाथ रेणु का जीवन उतार चढ़ावों और संघर्षों से भरा हुआ था। बिल्कुल होगा, ग्रामीण समुदाय में जन्म लिया था, वो भी बिहार जैसे ग्रामीण समुदाय में जन्म लेने के बाद में तो उनका जीवन कठिनाइयों से भरा हुआ ही होगा, संघर्ष से भरा हुआ होगा। ठीक है, आगे देखिए, साहित्य के अलावा विभिन्न राजनीतिक एवं सामाजिक आंदोलनों में भी उन्होंने सक्रिय भागीदारी की। उनकी यही भागीदारी एक और देश के निर्माण में सक्रिय रही तो दूसरी ओर रचनाकार साहित्य को नया तेवर देने में सहायक भी रही। यानी कि उनका सामाजिक आंदोलन में सक्रिय भागीदारी रही, सामाजिक आंदोलन में वे कूद पड़े कि मुझे समाज सेवक बनना है। उसके साथ ही रचनात्मक साहित्य में भी उन्होंने उस सामाजिक यथार्थता को प्रस्तुत करने का प्रयास किया। केवल अपने शारीरिक कर्मों के माध्यम से नहीं, अपने विचारों के माध्यम से भी उन्होंने सामाजिक यथार्थ को प्रस्तुत किया। ठीक है, आगे चलते हैं। सन उन्नीस सौ चौपन में उनका बहुचर्चित आंचलिक उपन्यास मैला आंचल प्रकाशित हुआ और ये बहुत ही प्रमुख उपन्यास है उनका, जिसने हिंदी उपन्यास को एक नई दिशा दी। हिंदी जगत में आंचलिक उपन्यासों पर विमर्श मैला आंचल से ही प्रारंभ हुआ। आंचलिकता की अवधारणा ने कथा साहित्य में गांव की भाषा संस्कृति और वहां के लोक जीवन को केंद्र में ला खड़ा किया। अब क्या बात, आंचलिकता से मैं आपको बात बताऊं कि कथा साहित्य में भी आंचलिकता झलकने लगी, उपन्यास में भी झलकने लगी, फिर तो जितनी भी विधाएं थी उनमें सबने आंचलिकता झलकने लगी। आंचलिकता क्या है मैं आपको बताती हूँ। तो आंचलिकता क्या है कि जिस समुदाय में हम रह रहे हैं, ग्रामीण समुदाय का आंचल कि जो समुदाय है वहाँ का, वहाँ की संस्कृति कैसी है, वहाँ का जीवन कैसा है, वहाँ के विचार कैसे हैं, लोगों के एक दूसरे के साथ संबंध कैसा है, किस प्रकार की विचारधारा को लेकर वो जीते हैं, कैसे धार्मिक अनुष्ठान करते हैं, वो सारी चीज़ें आंचलिक में आती है। तो इसी आंचलिकता को यहाँ फणीश्वर नाथ रेणु ने प्रतिष्ठित किया। उसके साथ अन्य लेखक कवियों ने भी उनकी अनुरूप, मतलब फिर उनके अनुरूप ही इसी गदा में उन्होंने अपने, इसी विधा में उन्होंने अपना कार्य किया। लोकगीत, लोकोक्ति, लोक संस्कृति, लोक भाषा एवं लोकनायक, इस अवधारणा ने भारी भरकम चीज एवं नायक की जगह अंचल को ही नायक बना डाला। उनकी रचनाओं में अंचल कच्चे और अनगढ़ रूप में ही आता है, इसलिए उनका यह जो अंचल एक तरफ शस्य श्यामल है तो दूसरी तरफ धूल भरा और मैला भी है। स्वतंत्रता के बाद भारत में जब सारा विकास शहर केंद्रित होता जा रहा था, है ना, कैसे कि सारा जो ध्यान था वो शहरों की तरफ था कि शहरों का विकास कैसे किया जाए, नगरीकरण कैसे किया जाए, नगरों का विकास कैसे किया जाए, कैसे किया जाए। भारत के ग्रामीण जो समुदाय था, ग्रामीण जनजीवन था, उसकी तरफ तो ध्यान ही नहीं दिया गया था। उस ध्यान को आकर्षित किया किन्होंने? फणीश्वर नाथ रेणु ने अपने साहित्य, अपनी रचनाओं के माध्यम से।
ऐसे में रेणु ने अपनी रचनाओं से अंचल की समस्याओं की ओर लोगों का ध्यान आकर्षित किया। उनकी रचनाएं इस अवधारणा को भी पुष्ट करती है कि भाषा की सार्थकता बोली से भी, बोली में ही साहचर्य है। ठीक है, आगे देखिए, फणीश्वर नाथ रेणु की प्रतिनिधि कहानियों में पहलवान की ढोलक भी शामिल है और यह कहानी कथाकार रेणु की समस्त विशेषताओं को एक साथ अभिव्यक्त करती है। पहलवान की ढोलक के माध्यम से आंचलिकता को प्रस्तुत करती है, यानी कि लोक संस्कृति, लोक विचार, लोक नायक और लोक सामाजिक व्यवस्था, उसको यहाँ उन्होंने प्रस्तुत किया है पहलवान की ढोलक के माध्यम से। ग्रामीण समुदाय, ग्रामीण अंचल की जितनी भी सामाजिक कमियां हैं, जितनी भी सामाजिक विपन्नताएं हैं, या फिर कहे कि जितनी भी सामाजिक कमियां थी, उनको यहाँ उन्होंने प्रस्तुत किया है। रेणु की लेखनी में अपने गांव, अंचल एवं संस्कृति को सजीव करने की अद्भुत क्षमता है। ऐसा लगता है मानो हर एक पात्र वास्तविक जीवन में ही रहा हो। पात्रों एवं परिवेश का इतना सच्चा चित्रण अत्यंत दुर्लभ है। दुर्लभ यानी कहीं नहीं मिल सकता। रेणु वैसे गिने चुने कथाकारों में से है, यानी कि उन्होंने ज़्यादा कोई कथा साहित्य नहीं लिखा, लेकिन जितना भी लिखा है वो ऐसा सटीक लिखा है कि जिस पर समाज समाज का ध्यान खींचा चला आता है। ऐसे अपने काल्पनिक पात्रों के माध्यम से समाज की ऐसी सच्चाई को प्रस्तुत किया है कि पढ़ने वाला व्यक्ति ये सोच ले, ये समझ जाता है, ये ऐसा समझने लग जाता है कि जो फणीश्वर नाथ रेणु ने जो पात्र गठित किए हैं, जो पात्रों का चयन किया है, जिन पात्रों का नाम उन्होंने अंकन किया है, वो वास्तव में ऐसा हुआ होगा। लेकिन उनका ये जो सारी चीज़ें हैं वो आंचलिकता के ऊपर एक मतलब काल्पनिक रचना थी, लेकिन काल्पनिक रचना यथार्थता को साथ लेकर चली थी। ठीक है, आगे देखिए, कथाकारों में से है जिन्होंने गद्य में भी संगीत पैदा कर दिया। क्या गद्य में कभी संगीत पैदा होता है? संगीत तो काव्य संग्रह का गुण है। लयात्मकता और प्रतीकात्मकता, गीतात्मकता ये कहाँ होती है? पद्य में होती है। लेकिन फणीश्वर नाथ रेणु ने अपनी आंचलिक रचना के माध्यम से गद्य में भी संगीत का धुन, संगीत की धुन पैदा कर दी। अन्यथा ढोलक की उठती गिरती आवाज और पहलवान पहलवान के क्रियाकलापों का ऐसा सामंजस्य दुर्लभ है। इन विशेषताओं के साथ रेणु की यह कहानी व्यवस्था के बदलने के साथ लोक कला और इसके कलाकार के प्रासंगिक हो जाने की कहानी है। राजा साहब की जगह नए राजकुमार का आकर जम जाना सिर्फ व्यक्तिगत सत्ता परिवर्तन नहीं, बल्कि जमीनी पुरानी व्यवस्था के पूरी तरह उलट जाने और उस पर सभ्यता के नाम पर एकदम नई व्यवस्था के आरोपित हो जाने का प्रतीक है। कि एक राजा के स्थान पर दूसरे राजकुमार का राज्याभिषेक हुआ, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, राज सत्ता का परिवर्तित परिवर्तन हुआ। उसी प्रकार से यहाँ पर फणीश्वर नाथ रेणु ने बताया है कि इसका मतलब ये नहीं है कि एक राजा की जगह दूसरा राजा का, सिर्फ यही काम नहीं है। उन्होंने कहा है कि सत्ता का परिवर्तन नहीं, बल्कि जमीनी पुरानी व्यवस्था की पूरी तरह परिवर्तित हो गई है। जो व्यवस्था थी वो पूरी तरह से अब एकदम निढाल सी हो गई है। यह भारत पर इंडिया के छा जाने की समस्या है। कैसे भाई, भारत क्या है?
भारत क्या है? बोलचाल की भाषा का शब्द है भारत। भारत कहेंगे तो हम अपना देशी समझे जाएंगे, और जैसे ही आपने इंडिया कह दिया तो आप समझेंगे कि थोड़ा सा मॉडर्न हो गया, थोड़ा सा विदेशी नहीं लग रहा है। इंडिया, भारत हमारा। जब हम इंडिया बोलेंगे तो थोड़ा सा जो देशभक्ति का भाव है वो कम हो जाता है। तो भारत को इंडिया बनाने का कार्य हो रहा था। उसी के साथ में ये जो भारत है, भारत के लोग जो आपस में मिलजुल कर रहते थे, अचानक से इंडिया के तौर पर यानी कि विदेशी संस्कृति के संपर्क में आने से और वे एक दूसरे के साथ जो आचार विचार करते थे उनसे वो दूर हटते जा रहे थे, उनसे मतलब अलग होते जा रहे थे। तो ये चीज़ें उन्होंने यहाँ फणीश्वर नाथ रेणु ने बताई है कि भारत पर इंडिया के छा जाने की समस्या है, जो लुट्टन पहलवान को लोक कलाकार के आसन से उठाकर पेट भरने के लिए हाय तौबा करने वाली निरीहता की भूमि पर पटक देती है। ऐसी स्थिति में गांव की गरीबी पहलवानी जैसे शौक को क्या पालती। पहलवानी क्या होता है? कुश्ती, जो कुश्ती टाइप होता है उसको पहलवानी कहते हैं। तो वह एक शौक होता है, लेकिन जब गरीबी आती है तो वो शौक भी मर जाता है, वो शौक शौक नहीं रहता है, आवश्यकता हो जाती है। फिर भी पहलवान जीवट ढोल के बोल में अपने आप को न सिर्फ जलाए हुए रखता है, बल्कि भूख व महामारी से दम तोड़ रहे गांव को मौत से लड़ने की ताकत भी देते रहता है। कहानी के अंत में भूख महामारी की शक्ल में आए मौत के षड्यंत्र जब अजय लुट्टन, अजय यानी कि जिसको कभी जीता नहीं जा सकता था, उस अजय लुट्टन की भरी पूरी पहलवानी को फटे ढोल की पोल में बदल देते हैं। कैसे फटा ढोल कैसे बजता है? बहुत ही भद्दी आवाज़ होती है उसकी, कानों को चुभने वाली आवाज़ होती है। ऐसे फटे ढोल की आवाज़ में जो लुट्टन की आवाज़ है वो बदल जाती है। तो इस करुणा त्रासदी में लुट्टन हमारे सामने कई सवाल छोड़ जाता है। वह पोल पुरानी व्यवस्था की है या नई व्यवस्था की? क्या कला की प्रासंगिकता व्यवस्था की मुखापेक्षी है अथवा उसका कोई स्वतंत्र मूल्य भी है? मनुष्यता की साधना और जीवन सौंदर्य के लिए लोक कलाओं को प्रासंगिक बनाए रखने हेतु हमारी क्या भूमिका हो सकती है? निश्चय ही यह पाठ हमारे मन में कई ऐसे प्रश्न छोड़ जाता है। यहाँ देखिए, पाठ के आधार पर ये जो पाठ का प्रसंग बताया है, पाठ परिचय बताया है, इसके माध्यम से बताया है कि पहलवान की ढोलक के माध्यम से लुट्टन पहलवान जो अपनी ढोलक के माध्यम से एक दरबार में दरबारी बनता है और राजा का एक चहेता पहलवान बन जाता है और राज्य के तरफ से ढोलक बजाने के अलग अलग गाँव में जाता है। अब होता यह है कि अब भाई जब तक राजा के आश्रय में था तब तक तो ठीक था, लेकिन जब राजा के पास भी खाने पीने को कुछ नहीं रहा, इतना तो उन्होंने तो इतनी आमदनी नहीं होती थी, उसने अपने दोनों पुत्रों को भी ढोलक बजाने के उसमें पहलवानी में लगा दिया। वो ढोलक बजाता, बच्चे उसकी पहलवानी करते, इस तरह से वो एक संगीत के तौर पर एक पहलवानी करते थे और लोग उनका आनंद उठाते थे। लेकिन जब गरीबी आती है, ढंग से खाना नहीं मिलता है, तो पहलवानी कैसे होगी? तो वहाँ यही बात बताई है कि अगर ये जो यह पोल पुरानी व्यवस्था की है या नई व्यवस्था, पुरानी संस्कृति बता रही है या नई व्यवस्था बता रही है।
पुराने समय में क्या इस तरह की भुखमरी थी जो आज नए समय में हो गई है? तो फणीश्वर नाथ रेणु ने नई व्यवस्था और पुरानी व्यवस्था दोनों को लेकर एक सामंजस्य के तौर पर बताया है कि क्या पुरानी व्यवस्था सही है या नई व्यवस्था, या पुरानी में दोष है या नई व्यवस्था में दोष है। इन चीज़ों को बताने के लिए इस पाठ की रचना करी है, इस यहाँ पर इस उपन कथा की रचना करी है। क्या कला की प्रासंगिकता व्यवस्था की मुखापेक्षी है? क्या कला को किसी आ, किसी पहलू की या किसी बहाने की आवश्यकता है? नहीं होती है। कला तो कला होती है, वो ऐसे ही प्रस्तुत हो जाती है। अथवा उसका कोई स्वतंत्र मूल्य भी होता है क्या? कला का कोई स्वतंत्र मूल्य नहीं है क्या? कला किसी के आवेश में या किसी के आधार पर ही प्रस्तुत की जा सकती है? कला किसी की अपेक्षा है, यानी कि किसी आ, कह सकते हैं कि हम किसी के आश्रय है क्या? कला किसी के आश्रय नहीं है, किसी की किसी की सहायता लेने के लिए वो वंचित नहीं है। कला तो कला है, वह हर श्रेणी में हर मनुष्य में होती है। मनुष्यता की साधना और जीवन सौंदर्य के लिए लोक कलाओं को प्रासंगिक बनाए रखने हेतु तो हमारी क्या भूमिका है? अब ये जो कला है, मनुष्यता की साधना क्या है? कला को बनाए रखना। अब कला को बनाए रखने के लिए हमारा क्या अहम भूमिका हो सकती है? संस्कृति को बनाने के लिए लोक कलाओं को जागरूक रखना बहुत ज़रूरी है, उनको बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। तो जब संस्कृति को बनाए रखना है तो कला को बना के रखना बहुत ज़रूरी है। और इसके लिए हमारा एक सामाजिक प्राणी होने के नाते, एक देश का प्राणी, एक देश के व्यक्ति, देश व्यक्ति होने के नाते हमारी क्या, हमारा क्या फ़र्ज होता है, हमारा क्या दायित्व है, वो यहाँ पर प्रस्तुत किया गया, वो यहाँ बताया गया है। और निश्चय यह पाठ हमारे मन में प्रश्न छोड़ देता है कि हमारी क्या जिम्मेदारी होती है इस समाज में, व्यक्ति के लिए, समाज के लिए, देश के लिए, धर्म के लिए हमारी क्या जिम्मेदारी है, इसी बात को यहाँ प्रस्तुत किया है। तो देखिए बच्चों, हम जब भी ये पाठ पढ़ेंगे, यानी कि इस अभी तक हमारा ये जो पाठ परिचय हुआ है, लेखक परिचय हुआ है, इसके बाद हम हमारा जो पाठ पढ़ेंगे जिसका नाम है पहलवान की ढोलक, और जानेंगे कि क्या कला किसी की मुखरिब है, यानी कि मुखापेक्षी है, किसी पर निर्भर है। कला तो कला है, किसी को देखकर थोड़ी ना कलाकार कला अपनी कला का बखान करता है, वो तो कलाकार है। कोई कोई चित्रकार है, कोई नाटककार है, कोई आ, कवि बन बनता है, कोई लेखक बनता है, कोई ढोलक बजाता है, कोई संगीत बजाता है, कोई हारमोनियम बजाता है, इस तरह से कोई नृत्य करता है। इस तरह से सभी किसी न किसी रूप में माहिर होते, किसी न किसी कला में माहिर होते। तो कला को किसी के सहारे की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन हाँ उसे पोषण की आवश्यकता होती है, जो हमारा फर्ज है एक नागरिक होने के नाते, एक सामाजिक प्राणी होने के नाते, और सबसे पहले एक इंसान होने के नाते हमारे जो कर्तव्य है वह हमें निभाने चाहिए। इसके साथ हमारा लेक्चर समाप्त होता है। अगले लेक्चर के लिए हम फिर से हाजिर होते हैं, तब तक के लिए थैंक यू.